हेलो फ्रेंड्स, क्या आप अपनी लाइफ में धन, सफलता, सेहत और खुशियों की तलाश कर रहे हैं? अगर हाँ, तो निश्चित रूप से आपको ये सब कुछ मिल सकता है अगर आप अपने माइंड में कामनेस को एक बार एक्सपीरियंस करना शुरू कर दें, यानी कि मन को शांत करना शुरू कर दें। साथ ही आप अपनी क्रिएटिविटी को उजागर कर लें और आप कॉन्फिडेंट रहें। चाहे आप स्टूडेंट हैं, यूथ हैं, कपल्स हैं, बिजनेस पर्सन्स हैं या कोई भी इंडिविजुअल हैं, अगर आप लाइफ में कुछ भी पाना चाहते हैं तो मन की शांति, क्रिएटिविटी और कॉन्फिडेंस, ये आपके बेसिक ट्रेट्स होने ही चाहिए, ये बेसिक गुण होने ही चाहिए। और इन्हें पाने के लिए आज मैं जिस ध्यान या मेडिटेशन की बात करूंगा उसका नाम है आनापानसति। मुझे इस ध्यान को करने का मौका मिला है। मैंने अपने जीवन के 30 दिन इस ध्यान को करने में लगाए हैं। 30 दिन लगातार नहीं थे, 10-10 दिन के 3 शिविर मैंने किए हैं और मुझे जो इसका लाभ हुआ है मैं उसे बखान नहीं कर सकता। मैंने पता नहीं कितने लोगों को इस ध्यान के बारे में कहा है कि भाई आप भी करो, और मैं आपसे भी कहना चाहूँगा कि आपको जब भी मौका मिले इस मेडिटेशन को सीखना और करते रहना। करने के बाद आपको क्या मिलेगा? आपको 7 खूबसूरत मानसिक दशाएं मिलेंगी और ये 7 मानसिक दशाएं प्राप्त करने के लिए आप पता नहीं कितने अदरवाइज काम भी कर रहे होंगे। इस आनापानसति के दौरान ये सातों की सातों मानसिक दशाएं आपको मिल जाएंगी। ये दशाएं क्या होंगी? आनापानसति मेडिटेशन क्या है? लोग इसे कैसे करते हैं? इसका अनुभव कैसा होता है? इसके लाभ क्या होंगे? मैं अब आपके साथ शेयर कर रहा हूं। शेयर करने से पहले मैं आपसे यही, अ, कहना चाहूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नहीं किया है तो। बेल आइकन को भी टर्न ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको समय से नोटिफिकेशन मिलता रहे मेरी इन खूबसूरत वीडियोस का। बात करते हैं कि आनापानसति मेडिटेशन बेसिकली है क्या। ये भगवान बुद्ध की कोर मेडिटेशन आर्ट है। ये बहुत ही यूनिक है और बहुत ही सिंपल भी है। कहने का अर्थ है इसे कोई भी कर सकता है और किसी भी उम्र का आदमी इसे कर सकता है। इसमें हमें दो शब्द मिलते हैं, आनापाना एंड सती। आनापाना का मतलब है, पाली में आना का मतलब है कि सांस को लेना, पाना का मतलब छोड़ना, और सती का मतलब होता है वहां पर माइंडफुलनेस। माइंडफुलनेस का मतलब है कि आपको सतर्कता के साथ अपने नाव यानी कि प्रेजेंट में, इस मोमेंट में रहना सीखना होगा। इसे जब हम करते हैं तो अपनी सांस को आते हुए और जाते हुए अलर्टनेस के साथ, सतर्कता के साथ देखना होता है। और देखते हुए जब हमारे शरीर में कोई भी फीलिंग आती है, हमें उसे भी ऑब्जर्व करना होता है। शर्त यही रहती है कि उसके प्रति ना तो हमारा कोई द्वेष होना चाहिए, ना ही उन संवेदनाओं के प्रति हमारा कोई लगाव होना चाहिए। यानी कि चाहे दुख की संवेदना आए या सुख की, हमें दूर से उसे ऑब्जर्व करना है और आती जाती संवेदनाओं को देखते रहना है। उस समय हमें पता चलता है कि हमारे अंदर कितने अनवांटेड थॉट्स भरे पड़े हैं और कितने हमारे अंदर अन I mean unwanted संवेदनाएं यानी कि सेंसेशंस भरी पड़ी हैं, जो हमें जीवन में आगे बढ़ने से भी रोक रही हैं और बीमार यही कर रही हैं। धीरे धीरे जब हम इस क्रिया को करने लगते हैं तो हम उन सात मानसिक दशाओं से गुजरते हैं जो हमारे रिश्तों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, जो हमारे धन के लिए इंपॉर्टेंट है, जो हमारे बिजनेस के लिए इंपॉर्टेंट है, जो हमारे क्रिएटिविटी के लिए इंपॉर्टेंट है। सही बात तो यह है जो हमारी ओवरऑल लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है। मैं सिर्फ यह बताना चाहूंगा कि ये मानसिक दशाएं सात ये कौन सी हैं और कैसे इनका अनुभव आपको होता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी गिफ्ट देना चाहता हूं और एक इंफॉर्मेशन भी। गिफ्ट यह है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वक्त आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मेरी एक बुक है जिसका नाम है how to awaken the God of miracles, Hindi में चमत्कारी शक्तियों का आह्वान कैसे करें, और ये गुजराती में भी अवेलेबल है। इस लिंक को मैंने दे दिया है, आप इसका जरूर आनंद लीजिएगा। और दूसरी इंफॉर्मेशन ये है कि अगर आप मेरी डिफरेंट कम्युनिटी का पार्ट बनना चाहते हैं, धन की कम्युनिटी है, सक्सेस की कम्युनिटी है, बच्चों के लिए एक कम्युनिटी है, अपने आप को हील करने की एक कम्युनिटी है, तो उस कम्युनिटी का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप उसके साथ जुड़कर अपनी लाइफ के लेवल को बेहतर और बेहतर कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब हम उन सात मानसिक अवस्थाओं के बारे में जानते हैं जिसे आप आनापानसति के दौरान अनुभव करेंगे। पहली I mean जो मानसिक दशा है उसका नाम है सती। सती का मीनिंग होता है माइंडफुलनेस, यानी कि आपको अपनी अवेयरनेस में भी रहना है और अवेयरनेस में रहते हुए अपने सांस को आते हुए और जाते हुए देखना है। इसमें आपको कभी भी सोने का या ट्रांस में जाने का कोई भी आपको I mean allow नहीं मिलता, I mean आपको परमिशन नहीं मिलती है। आपको सतर्क रहना होता है, एक एक सांस को ऑब्जर्व करना होता है। इस माइंडफुलनेस का मीनिंग ये भी है कि यहाँ हम दोनों माइंड को, यानी कि अपने राइट ब्रेन को और लेफ्ट ब्रेन को पहली बार इंटीग्रेट होते हुए देखते हैं।
हम असलियत में बटे हुए माइंड के साथ जीते हैं लाइफ में। कभी हम एक ब्रेन के साथ हैं, लॉजिक में है तो इमोशन नहीं है, और इमोशन में है तो लॉजिक नहीं है। वहां पहली बार हम दोनों माइंड को एक साथ यूनिफाई यानी कि इंटीग्रेट करते हैं। जैसे जैसे हम पहली अवस्था को जीना शुरू करते हैं तो अब हम दूसरी अवस्था में प्रवेश करते हैं। इसे हम धम्मा विकाय कहते हैं। इसका मीनिंग है कि अब हम रीजनिंग पर आ रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं चीजों को। आपका एनालिसिस का माइंड जागृत होना शुरू हो जाता है। इससे आपकी एक नई स्किल डेवलप होती है। हो सकता है कि बहुत दिनों से आपने इस स्किल को डेवलप ही ना किया। जैसे जैसे आप इस अवस्था से गुजरते हैं, फिर आपको धीरे से तीसरी अवस्था मिलती है। इसे हम वीर्य अवस्था कहते हैं। इसका मीनिंग यह है कि आप अब धीरे धीरे परसिस्टेंट होते जा रहे हैं, आपके अंदर कंसिस्टेंसी आती जा रही है। और जैसे जैसे ये कंसिस्टेंसी आपकी बढ़ती रहेगी, फिर चौथी अवस्था आती है, उसका नाम पीति कहा जाता है पाली में। इसका मीनिंग होता है कि आप अब आनंद का अनुभव करेंगे, आपके अंदर एक जॉय आना शुरू होगा, आप समय में खोना शुरू हो जाएंगे। और जैसे जैसे इस अवस्था से भी आप आगे बढ़ेंगे तो आपको पांचवी अवस्था आएगी, उसको हम पासद्धि कहते हैं पाली में। इसका मीनिंग होता है कामनेस ऑफ योर माइंड। ये वो मोमेंट है जिससे, जिसकी आपको तलाश है। और जैसे जैसे आप इस अवस्था से आगे बढ़ते हैं तो अब आप छठी अवस्था में आते हैं, जिसे हम इंग्लिश में कंसंट्रेशन और हिंदी में समाधि कहते हैं। यानी कि आप समाधिस्थ होने लगते हैं। इस समय आपकी जो थॉट की शून्यता का जो प्रभाव है वो आपको महसूस होने लगता है। और जब आप इस अवस्था से आगे बढ़ते हैं तो इसे हम उपेक्षा कहते हैं। इसका मीनिंग है कि आप इक्वानिमिटी को एंजॉय कर रहे हैं। इक्वानिमिटी का मतलब है कि अब आप तटस्थ हो, हो रहे हैं, समता भाव रख रहे हैं, किसी भी दुख की फीलिंग से भी और सुख की फीलिंग से भी। यानी कि ना तो आपको दुख में दुख हो रहा है और ना ही किसी बड़ी खुशी में कोई अननेसेसरी एक्साइटमेंट हो रहा है। यानी कि आपके अंदर एक ऐसी भावना या भाव आ जाता है जिसे हम जैन स्टेट कहते हैं। और जब आप इन सातों स्टेट के बाद बाहर निकल कर आते हैं तो उस वक्त आप अपने दुखों से विमुक्त होकर निर्वाण की ओर चलते हैं, जिसको आप सेल्वेशन या मोक्ष कहते हैं। इसका मतलब यह नहीं है कि हमें मरने के बाद मोक्ष मिलेगा। बस आप अपने बिजनेस को करते हुए, आप अपने जॉब को करते हुए, आप अपने गृहस्थ जीवन को जीते हुए इन सब कलाओं को जरूर सीखिएगा। इन कलाओं से आपकी सचमुच में ग्रोथ होगी और वो ग्रोथ होगी आप किसी भी एरिया में हैं। अगर मैं अपने अनुभव बताऊं तो हर एक प्रोग्राम करने के बाद मेरे पास जो अच्छे बिजनेस आइडियाज आए हैं वो यूनिक रहे हैं।
जो कॉन्फिडेंस आया है वो यूनिक रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि हर चीज़ के प्रति मेरी जो शांति है, इनर कामनेस है, वो सचमुच में मैं उसको एंजॉय करता हूँ। अब सवाल होगा कि इसे कैसे करें। इसे करने के लिए मैं एक विशेष प्रकार की वीडियो आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि यहाँ पर कोई भी स्टेप आपके लिए फर्दर बताना आपके लिए लाभप्रद नहीं होगा। इसके लिए ज़रूरी है कि मैं इसे बढ़िया तरीके से आपके लिए प्रस्तुत करूं ताकि आप उसी मैजिक को, उसी जादू को और उसी आनंद को प्राप्त करें। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर हाँ तो ज़रूर आप मुझे कमेंट में बताइएगा, लाइक करिएगा, वीडियो शेयर भी करिएगा। अपना ध्यान रखिएगा। Thank you very much.